बताएंगे, डंके की चोट पे खड़े होकर बताएंगे, मस्जिद के स्पीकर में खड़े होकर बताएंगे कि तुम।
इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस काम को आगे बढ़ाने और अवेयरनेस फैलाने के लिए मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। आप पेट्रियन, ONLYFANS या सिंपली Paypal के थ्रू सपोर्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत मायने रखती है।
हेलो एवरीवन, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है mahleej sarkari and welcome to my channel. आज का वीडियो जो मैं आपके लिए लाई हूँ, it's none other than Gaurav Arya ji. Gaurav Arya ji, और किस चीज से बात करें गौरव आर्य जी दोबारा से पाकिस्तानी क्लास लगा रहे हैं। मैंने वीडियो देखा नहीं है पूरा, मगर मुझे थोड़ा बहुत पता है कि गौरव जी उसमें क्या बात करूंगे। मगर हाँ, इस इस वीडियो में कोई डॉक्यूमेंट्स लीक हुए हैं पाकिस्तान के। You know Gaurav ji is following this whole story step by step by step, और उसको यूं यूं करके उखाड़ उखाड़ के खोल खोल के देखते हैं कि इस चीज के नीचे क्या है, स्टोरी के पीछे क्या है। तो एनीवेज हम ये वीडियो देखेंगे और उसके बाद मैं आपको अपने व्यूज या रिव्यूज इसके बारे में दूंगी। मगर वीडियो पे जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें इस वीडियो को देखते हैं।
तो कोई नहीं। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं THECHANAKYADIALOGUES। इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों।
जरूर। हम्म।
दोस्तों खासतौर से हमारा जो इंग्लिश का चैनल है ना, चाणक्य डायलॉग्स इंग्लिश, उस पर भी जाके एक बार घंटी टिंग टोंग।
मेरे भी इंग्लिश के चैनल को यार लाइक करो, UP Channel को लाइक करो।
अच्छा, कल का जो वीडियो है, मैं जरा आपको उसका एक रेफरेंस देना चाहता हूं। कल जो चाणक्य डायलॉग्स का वीडियो रिलीज हुआ था हिंदी वाला, उसमें मैंने बोला था, वो करीब 11 बजे मैंने सुबह रिकॉर्ड करा था और ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक उसकी रिकॉर्डिंग खत्म हुई थी। उसके बाद एडिट का टाइम लगा, शाम को 5 और 6 बजे के बीच में वो रिलीज हो गया था। और इमीडिएटली बाद ये पता लगा कि डब्बू जी ने पीटीआई छोड़ दी, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हाथ झाड़ के निकल लिए डब्बू जी। और उस वीडियो में मैंने बोला था कि ये लोग भी जाएंगे। हम लोग कल डिस्कस कर रहे थे ना, फयाजुल हसन चौहान के बारे में हमने डिस्कस करा और शिरीन मजारी के बारे में भी डिस्कस करा था, लेकिन डब्बू जी जाने वाले ये मुझे पता है, 100% पता है। और आज मैं ऐसी चीज बताऊंगा, राइट, जो आपको शायद पता हो ना पता हो, लेकिन पाकिस्तानियों को जरूर पता है, लेकिन उसको नजरअंदाज कर रहे हैं। ठीक है, पॉलिटिक्स बिल्कुल क्रिकेट की तरह है, in the sense that it's a team sport. आप ये नहीं कह सकते कि हमारा जो कैप्टन है वो तो बहुत तगड़ा है साहब, बहुत जबरदस्त कैप्टन है, बाकी सब जो हमारे ऐसे लल्लू पंजूस हैं, ये टूटे फूटे ऐसे हथियार जो है ना, बिल्कुल ऐसे हमारे हथियार टूटे हैं सबके सब, तो उससे आप जंग नहीं जीत सकते। हाँ, कैप्टन की एक लीडरशिप क्वालिटी होती है, कैप्टन वो होता है जो लीड करता है, कैप्टन वो है जो सबको साथ लेके चलता है, सबको मोटिवेट करता है, सबको ट्रेन करता है। यू नो, एक कैप्टन का खास किरदार, एक खास रोल होता है। लेकिन ये एक इंडिविजुअल स्पोर्ट नहीं है। It's not an individual sport. This is not like playing table tennis और लॉन टेनिस और गोल्फ।
ये आपको ग्यारह बंदे लेकर चलना है। और अगर जो कैप्टन जो कैप्टन अपने बाकी दस बंदे टूटे फूटे ला रहा है, उसकी टीम डूबेगी। और पीटीआई के साथ यही प्रॉब्लम हुई। अब मैं आपको समझाता हूं, ये बात मैं पहले भी कह चुका हूं, आज मैं फिर आपको समझाता हूं। पाकिस्तान को आप समझिए तब आपको पता लगेगा। देखिए ऐसा है, इमरान खान कभी जिंदगी में अपना पूरा चुनाव नहीं जीता, इसलिए इमरान खान को कहते थे सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर। यानी कि कमर जावेद बाजवा साहब जो उनके आर्मी चीफ हुआ करते थे, साबिक army chief, previous army chief, वो उन्होंने सेलेक्ट करा इमरान खान को और इमरान खान को बना दिया प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान। ठीक है, इमरान खान को गलतफहमी हो गई कि भाई मैं तो बॉस हूं। यह गलतफहमी पहले जुल्फिकार भुट्टो को भी होती थी एक जमाने में, जिसकी वजह से वो लटक गए थे फांसी में।
ईगो ईगो बड़ा होता है। हम्म।
यह गलतफहमी हुई नवाज शरीफ को, जिसकी वजह से दस साल
मैं हमेशा से ये देखा है कि पैसे से ज़्यादा बुरा जो है ना पावर का नशा होता है। जब एक दफ़ा किसी को पावर का नशा लग जाता है ना, वो बहुत ही बुरे, वो अपने आप को तबाह कर देगा या दूसरों को तबाह कर देगा उस पावर को, गद्दी को रखने के लिए। और अभी आप देख सकते हो कि इमरान खान ने वो पावर, उनके वो खून जो है ना उनके मुंह में लग गया है। वो वो शेर नहीं होता, उसके मुंह को इंसान का खून लग जाता है, ये वो होता है। ये अब उनको पावर की लत लग गई है और अब वो चाह रहे हैं कि बस वो लत मुझे, और वो he doesn't want to give up, वो एड़ियां रगड़ रहे हैं किसी ना किसी तरह वापस कुर्सी पे बैठ जाएं। और दूसरी तरफ लोगों को भी पावर की लत लगी हुई है। So it's a competition of power.
साल या आठ साल समथिंग लाइक दैट वो जिला वतन रहे और आज भी बाहर है, आज की तारीख में बाहर है। ये सब गलतफहमी का नतीजा है। वो बाहर क्यों है मुल्क के? Why is he outside the country? ये सब का सब उस खुशफहमी, उस गलतफहमी का नतीजा है कि भाई पाकिस्तान के बाप हम हैं। पाकिस्तान का जो बाप है ना, वो जीएचक्यू रावलपिंडी में बैठा है। तुम कुछ कर लो यार, तुम तुम सर के बल खड़े हो जाओ, तुम कपड़े उतार के नाचो सड़क पे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये पाकिस्तानी खुद मानते हैं कि हमारी बाप जो है वो फौज है, पाकिस्तानी आर्मी। और पाकिस्तानी आर्मी की बाप इंडियन आर्मी में बात अलग है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर की बात कर रहा हूं, उनका बाप जो है पाकिस्तानी फौज है। अब हुआ ये कि इमरान खान ने, ठीक है, जो लोग थे, जो लोग 21, 22, 23 साल तक इमरान खान के साथ थे, जिन्होंने इमरान खान को उस वक्त देखा है जब इमरान खान को कोई नहीं पूछता था, जो फाउंडर्स थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो कहां चले गए? वो आपको नहीं दिखते। आपको कोई इक्का दुक्का दिख गया तो दिख गया, लेकिन आपको वो नहीं दिखते। सामने कौन दिखता है? या कुछ महीने पहले कौन दिखता था सामने? ये सारे आड़े टेढ़े लोग दिखते थे जिनका कोई वजूद नहीं था, जो पार्टी हॉपर्स थे। एक पार्टी हॉपर का मतलब खैर अलग चीज होती है, लेकिन ये भी आप पार्टी या पॉलिटिकल, तो एक पार्टी से दूसरी पार्टी हॉप करना, दो दो तीन तीन पार्टियां चेंज करना, एक आध पार्टी मैं समझ सकता हूं अगर कोई चेंज करे तो आई कैन अंडरस्टैंड।
I know, यहाँ तो जंपिंग मार रहे होते हैं।
आपको नहीं समझ में आया, आइडियोलॉजी मीट नहीं करी, आपने एक पार्टी से दूसरी पार्टी।
आज इसके साथ, कल उसके साथ, कल उसके साथ।
लेकिन फवाद चौधरी जैसा जो पांच पांच पार्टियां चेंज कर चुका हो, काफ लीग दो बार बदल चुका है, वो दो बार काफ लीग ज्वाइन करी और वहां से रिजाइन करा, ऐसा बंदा, और बीच में हर एक पार्टी का बीच में वो हिस्सा रहा है।
Wow.
अब आप समझ सकते हैं कि ऐसे खतरनाक लोगों से इमरान खान ने अपनी टीम बनाई, प्लेइंग इलेवन, राइट, हर बंदा यू टर्न वाला। तो पाकिस्तानी फौज ने क्या डिसाइड करा, जब 9 मई का वायलेंस हुआ तो पाकिस्तानी फौज ने बोला कि अब बहुत हो गया, ये बहुत बकवास कर रहा है, ये बड़े कंटेनरों पे खड़े होकर तकरीरें कर रहा है और डीजे बट से वहां पे ढंग चक ढंग म्यूजिक बजवा रहा है, अब इसका हम बैंड हम बजाएंगे, ठीक है, बहुत हो गया। तो पाकिस्तानी फौज ने निर्णय कर लिया कि अब ना, अब हाँकना पड़ेगा इसको अच्छी तरीके से, तब जाके इसको समझ में आएगी बात। तो उन्होंने क्या करा कि एक बार जब खान को अरेस्ट हो गया, फिर उन्होंने खान को अरेस्ट नहीं करा, खान पे प्रेशर डाला। और जो खान के नीचे वाले लोग थे, पाकिस्तानी फौज के पास तो सबके फाइल फोल्डर पड़े हैं, सबकी वीडियो रिकॉर्डिंग और सबकी ऑडियो रिकॉर्डिंग है, ठीक है, एक एक करके बुलाया, आ जाओ बेटा, आ जाओ, आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आओ, और एक एक करके सबकी चाबी टाइट करी, सब भागे हैं, सब भागे हैं।
हम्म। हम्म। कार्ड।
मैंने तो कल ही बता दिया था आपको, ये डब्बू भागेगा, मैं बता रहा हूं, ये
एक तो सारे के सारे इतने करप्ट, सारे के सारों के ऐसे गंदे-गंदे काम होते हैं ना, इसी वजह से मैं कहती हूँ गंदा काम करो ही नहीं कि आपकी जो है गुत्ती किसी ने पकड़ी हुई हो। इन सब की गुत्ती जो है वो पकड़ी हुई होती है कहीं ना कहीं पीछे से, सीक्रेट्स होते हैं। Everybody has skeletons in their closet, okay? और ये स्केलेटन्स ये लोग जानते हैं, इनके सीक्रेट जानते हैं, इसी वजह से। और फिर सॉफ्टवेयर अपडेट होता है ना, लोगों का सॉफ्टवेयर अपडेट होता है। It's a very good term in Pakistan. लोगों का सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए हम हमारी एस्टेब्लिशमेंट बैठी है, बहुत कर चुकी है।
पहले भी पांच बार भाग चुका है, ये भागेगा हंड्रेड परसेंट, ये भागेगा और ये भाग गया। अब मैं आपको एक और चीज बताता हूं, शाह महमूद कुरैशी भी भागेगा, शाह महमूद कुरैशी भागेगा, आपका वो भागेगा, क्या नाम कहते हैं वो जो सिगार पाव पाव किलो का बम, बिरला मंदिर की घंटियां, शेख रशीद, जो बिरला मंदिर की घंटियां नहीं बजेंगी, वो घंटियां वाला वो भी भागेगा।
दौड़ा, दौड़ा, दौड़ा। कौन-सा है वो?
मैं आपको अभी नाम बता रहा हूं दो, आप दो नाम आज नोट करो। आया, आ जाओ बेटा, आ जाओ, आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आओ, और एक एक करके सबकी चाबी टाइट करी, सब भागे हैं, सब भागे हैं। मैंने तो कल ही बता दिया था आपको, ये डब्बू भागेगा, मैं बता रहा हूं, ये पहले भी पांच बार भाग चुका है, ये भागेगा हंड्रेड परसेंट, ये भागेगा और ये भाग गया।
वो भागे भी थे वो वीडियो में।
अब मैं आपको एक और चीज बताता हूं, शाह महमूद कुरैशी भी भागेगा,
दौड़ा, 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 दौड़ा तो भाग के दौड़ा।
शाह महमूद कुरैशी भागेगा, आपका वो भागेगा, क्या नाम कहते हैं वो जो सिगार पाव पाव किलो का बम, बिरला मंदिर की घंटियां, शेख रशीद, जो बिरला मंदिर की घंटियां नहीं बजेंगी, वो घंटियां वाला वो भी भागेगा।
इनका चक्कर हरीम शाह के साथ है।
मैं आपको अभी नाम बता रहा हूं दो, आप दो नाम आज नोट करो, ये भी भागेंगे। बेसिकली पाकिस्तानी फौज ने क्या करा, आईएसआई भेजी इनको
मुझको ऐसा क्यों लगता है कि इन लोगों की इन लोगों की आधे से ज्यादा वीडियो मेरे ख्याल से हरीम शाह ने लीक करी होंगी। हरीम शाह इस वक्त अमीर तरीन बंदी बन के बैठी होगी। किसका वीडियो चाहिए आपको? हाँ, किसकी <laughs> ऑडियो रिकॉर्डिंग चाहिए? किसकी नंगी तस्वीरें चाहिए आपको? शेख रशीद जी को तो वैसे ही नंगा कर दिया था उसने। हाँ, फिर भी बेगैरतों की तरह अपना मुंह लेकर इतनी बड़े <laughs> सि सिगार चूसता हुआ आ जाता था यार, बेशर्म लोग हैं, एक नंबर के बेग़ैरत लोग हैं, कपड़े पहन के भी नंगे हैं।
पकड़ा, इनको उल्टा लटका के मारा, ठीक है, और बोला कि बेटा जिंदगी भर अगर तुम आर्मी एक्ट यानी कि पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत अगर तुम जेल गए तो ना तुम्हारी कोई सुनवाई, काल कोठरी में 10-15 साल पड़े रहोगे, 10-15 साल पड़े रहोगे। अभी अच्छे बच्चों की तरह कान पकड़ो अपने, कान पकड़ के माफी मांगो, 10 बार उठक बैठक लगाओ, पैर छुओ हमारे और जाओ, वरना तुम देख लेना। शिरीन मजारी के साथ क्या करा। I have a lot of respect for that lady, I disagree with her but I have a lot of respect for her and her daughter also. उसकी बेटी है, वो थोड़ा सा लेफ्ट लीनिंग है वो, लेकिन काफी सेंसिबल बातें करती है उसकी बेटी।
वो भी ड्रामेबाज़ है।
She talks a lot of sense. जिस तरीके से शिरीन मजारी ने छोड़ी है पीटीआई, यू नो अपना, she said okay I am, मुझे फैमिली इश्यूज हैं लुक आफ्टर करने। 5 बार अरेस्ट करा शिरीन मजारी को उन लोगों ने, एक से छूटती दूसरे बात पे, दूसरे पे छूटती तीसरे, तीसरे पे चौथे, चौथे पांचवें। अच्छा, इंसान ना खुद को तो झेल ले, खुद के ऊपर जो तशद्दुद हो ना वो आदमी झेल, जब फैमिली के ऊपर बात आती है ना तब इंसान टूट जाता है।
फैमिली पे नहीं। हुँ, तब नहीं, टूट जाता है।
वो हिंदुस्तान का हो, पाकिस्तान का हो, चाइना का हो, अमेरिका का हो, कहीं मर्जी का हो दुनिया में, जब परिवार पे, जब खानदान पे बात आती है तब इंसान टूटता है।
एग्ज़ैक्टली।
और इमरान खान के साथ तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही ये है कि उसने एक आइडियोलॉजिकल पार्टी बनाई, ऐसा वो कहता है इमरान खान, और उसमें कोई आइडियोलॉजी फॉलो करने वाला था ही नहीं, सब टूट के बिखर गए, प्रेशर आया, सब छोड़ के शिरीन मजारी, मैं कह रहा हूं छोड़ के शिरीन मजारी, उनके अपने मसले थे।
एग्ज़ैक्टली।
She is an old lady, वो बीमार रहती हैं, उनके शौहर नहीं है, घर में बुजुर्ग मदन है उनकी, उनकी बेटी है, उनके अपने चैलेंजेस हैं। लेकिन मैं फैजुल हसन चौहान कैसे छोड़ दिया उसने यार, जिसके बारे में मैंने कल बोला था।
उनका भी सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है ऐसे-ऐसे।
तो ये सब जब आप गंद इकट्ठा करोगे ना, इमरान खान साहब मैं आपसे मुखातिब हूं, जब आप गंद इकट्ठा करोगे ना तो गंद फिर ऐसे ही जाएगा। और मैं गंद किसको कह रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं गंद मैं किसको कह रहा हूं। जो पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया लुक आफ्टर करता था और जिसने पूरा ये, जिसको ये बच्चों की फौज इकट्ठा करती थी, जो सबको गालियां देते थे, ये किसका आइडिया था? कौन इसको लुक आफ्टर करता था? कौन उनका मीडिया फेस था?
इमरान खान?
चौधरी फवाद हुसैन उनका मीडिया फेस था।
ओह!
चौधरी फवाद हुसैन ने बोला था ये सब इसको कि ये गालियां दो, इसको गालियां दो, इसको यू नो माँ बहन की गालियां, अपॉलोजीज, मैं माफी चाहता हूं ये चैनल पे ऐसी बातें करता हूं, लेकिन वहां पे हुआ है ऐसा पाकिस्तान में, खुल के गालियां दी हैं लोगों ने ट्विटर पे, लेडीज के साथ बदतमीजी, ये सब चौधरी फवाद हुसैन का है।
हुँ, हाँ, तो खुल के होती है। हाँ, मगर ये सिर्फ़ यही लोग तो नहीं करते हैं। अभी जो 2019 में नहीं देखा था मारवी सरमद के साथ क्या किया था खलीलुर रहमान ने। गालियाँ ये तो आराम से चलती रहती हैं टीवी पे, it's a normal thing. Pakistan के टीवी शोज़ में गालियाँ ना चलें, कोई दूसरे के ऊपर पानी ना फेंके, कोई एक-दूसरे को मुक्केबाज़ी ना करे, तो वो वो शो उसकी टीआरपी ही नहीं आती। और क्या हम तो चाहते हैं ये सारे चैनल्स बुलाते हैं इनको ताकि एक-दूसरे की गर्दनें दबाएँ, ठीक है ना? एक-दूसरे पे पानी फेंके, एक-दूसरे को गालियाँ दें ताकि उनकी टीआरपी आएगी बस। हम पाकिस्तानियों को जो है ना झगड़े देखना ज़्यादा पसंद है। We want to have some spice in our news.
वही जंगली सुअर जो भागा था कोर्ट में, देखा था ना आपने वीडियो? जंगली सुअर की तरह भागा, मोटा दरियाई घोड़ा, घट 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 पकड़ लिया उसको, पीछे से पकड़ा, बोला बेटा इधर आ जा, बहुत भाग रहा है।
ओह my God! हालत देखो एकदम से हाँ।
अब जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तुर्रम खान थे ना ट्विटर वाले, अब वो दाएँ बाएँ भाग रहे हैं, क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया।
अच्छा लंदन वालों का क्या होगा?
अब पाकिस्तान पूरा ट्राई कर रहा है यूके।
लंदन में जो ये पागल है उनका क्या होगा?
मुझे यह भी खबर पता लगी है कि पाकिस्तान की जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है उनकी चलती वलती ज्यादा है नहीं यूके, लेकिन वो यूके से बोल रहे हैं कि भाई जो यहां पे बंदे हैं, जो बंदे हैं यहां पे जो पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे हैं, आप इनके ऊपर एक्शन लो। अब वो एक्शन होता है नहीं होता बात की बात है, मुझे नहीं पता एक्शन होगा कि नहीं होगा।
होना भी चाहिए।
और एक और आपको खबर देता हूं बड़ी इंटरेस्टिंग,
यूके में क्या इन्होंने उधम मचाई हुई है?
देखो ना, यही यही प्रॉब्लम होती है जब आपकी डुअल लॉयल्टीज होती है। पाकिस्तान में जो भी बड़े से बड़े बंदे हैं सबने डुअल नेशनलिटी ले रखी है, डुअल नेशनलिटी यहां का भी है वहां का भी है, दो दो जगह के पासपोर्ट ले रखे हैं।
राइट। स्मार्ट लोग हैं ना इस वजह से।
ये मैं आपको बताता हूं, 746 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीडर्स, ये डॉन न्यूज की खबर है, 746 लीडर्स को इन्होंने बोला है कि ये बाहर नहीं जा सकते।
हाँ, समझते हैं हम स्मार्ट नहीं हैं, हम बड़े स्मार्ट हैं।
एफआईए फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने इनको फॉरेन ट्रैवल एक महीने के लिए इनकी रोक दी है, यानी कि कोई इनकी भी होगी एग्जिट कंट्रोल लिस्ट टाइप की ना, इनको डाल दिया।
746 वाओ!
जिसमें खदीजा शाह वो नहीं थी फैशन डिजाइनर जिसके बारे में मैंने बताया था, फैशन डिजाइनर थी, पढ़ी लिखी है, ठीक है, पर है 746 लीडर्स को इन्होंने बोला है कि ये बाहर नहीं जा सकते। एफआईए फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने इनको फॉरेन ट्रैवल एक महीने के लिए इनकी रोक दिया है, यानी कि कोई इनकी भी होगी एग्जिट कंट्रोल लिस्ट टाइप की ना, इनको डाल दिया।
वाओ!
जिसमें खदीजा शाह वो नहीं थी फैशन डिजाइनर जिसके बारे में मैंने बताया था, फैशन डिजाइनर थी, पढ़ी लिखी है, ठीक है, पढ़ी लिखी लेडी, दो या तीन बच्चे उसके, वो पाकिस्तान के फॉर्मर आर्मी चीफ की फैमिली को बिलोंग करती है ये खदीजा शाह। उसका दादा नहीं पता नहीं who from maternal side और whatever side was former chief of army staff of the Pakistan army. एक दो सीनियर जज वज भी हैं इसकी फैमिली में। ये कहां पहुंच गई? कोर कमांडर के घर पे, आग लगा दो। हीरो बनते हैं ना ये लोग, ये लोग बनते हैं हीरो। इनको ये जो एलीट है ना लाहौर का, मैं आपको बताता हूं, इन लोगों ने अपने मुल्क का बेड़ा गर्क कर रखा है।
हाय!
लाहौर का जो एलीट है इसका सबसे ज्यादा दिमाग खराब है पाकिस्तान में, सबसे ज्यादा दिमाग खराब। They are an entitled breed of people.
इस्लामाबाद का भी।
ये अपने आप को पता नहीं खुदा समझते हैं, पैगंबर समझते हैं, क्या समझते हैं मुझे नहीं।
इस्लामाबाद भी है भैया।
इनको ऐसा लगता है कि हम ही ऊपर से आए हैं नीचे, ये यहां से हिले हुए हैं। और इन लोगों ने पाकिस्तान का the Punjabi elite of Lahore, specifically शहर लेके बोल रहा हूं आपको, शहर का नाम लेके बोल रहा हूं, the Punjabi elite of Lahore, इन्होंने बेड़ा गर्क कर रहा है पाकिस्तान का। इनको समझ ही नहीं है, अकल ही नहीं है, बुद्धि नहीं है, जिसको हिंदी में कहते हैं ना विवेक, है ही नहीं विवेक। They don't understand.
Every time he says that word.
अब ये जो खदीजा शाह अच्छी खासी थी, ये पहुंच गई कोर कमांडर के घर में, आग लगा दो, ये कर दो, वो कर दो। अब उसको अंदर कर दिया, अब मिमी आ रही है, क्योंकि यार आप ब्रांडेड कपड़े पहनो, गुची का बैग उठाओ, फिर talk about revolution, you know.
ओए होए!
ISI ने ठंडा कर दिया दो मिनट के अंदर। मैं कई बार कह चुका हूं, जब बात आती है खुद के लोगों के साथ जंग करने की, पाकिस्तानी आर्मी को कोई नहीं हरा सकता।
हुँ।
इस चीज का ध्यान रखना। जब बात आती है खुद के लोगों पे तशद्दुद करने की, खुद पे लोगों पे अटैक करने की, पाकिस्तानी आवाम को कुचलने की, इससे बढ़िया काम कौन कर सकता है?
हुँ। एग्ज़ैक्टली।
किसी जिसको कहते हैं कि जो बिल्कुल बेकसूर हो, जो मासूम हो और जो पाकिस्तानी हो, उसको पाकिस्तानी फौज फिट करती है।
सीधा रास्ते पे ले आए सबको।
ये वो लड़ाई कभी नहीं हारे जो खुद की कौम से हो। They have never lost a war against their own people. ये है पाकिस्तानी फौज का किरदार। इंडियंस के सामने चाहे सरेंडर कर दें, तो भाई मैं ये कहता हूं कि तुम क्यों हीरो बनते हो, क्यों हीरो बनते हो? We want revolution. कहां गई तुम्हारी रेवोल्यूशन? वो कहां गया फवाद चौधरी यार, जो बड़े बड़े लेक्चर दे रहा था कि मैं खान के खान का साथ कभी नहीं छोड़ूंगा, मर जाऊंगा।
भाग रहा था वो।
कहां है फवाद चौधरी?
दौड़ा, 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 अपनी उड़ा के दौड़ा।
सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ, मिमियाने लगा पे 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 दो मिनट के अंदर।
उहुँ।
मैं छोड़ रहा हूं, ये देखो ट्वीट उसका, ट्वीट देखो उसका, डर के मारे हवा सरक गई, जंगली सुअर जैसा।
Bye-bye world.
एक दूसरा जंगली सुअर है शेख रशीद, कहां गया वो? सिगार पी के हीरो बनता था। शेख रशीद का डायलॉग, शेख रशीद का डायलॉग सुना है आपने? शेख रशीद कहता था जो हथकड़ियां हैं वो मेरा जेवर है, पुलिस थाना मेरा ससुराल है, ससुराल नहीं ससुराल, पुलिस थाना मेरा ससुराल है, जो पुलिस वाले हैं वो मेरे बाराती हैं।
ओह! चलो इनके ऊपर वो ज़ेवर फ़ौरन पहनाएँगे। <laughs>
ये मैं बता रहा हूं, वो है रावलपिंडी का रहने वाला, लेकिन एटीट्यूड लाहौरिया है। और दो थप्पड़ पड़े सरेंडर। वो पता नहीं है कहां। मैंने तो भाई 9 मई के बाद दिखाई नहीं वो आदमी, जैसे गधे के सर से सींग, किसी को नहीं पता कहां गया, वो गायब ही है, ही इज आउट। और इमरान खान बीच में क्या बोल रहा है कि ये मेरे साथ गलत हो रहा है, लेकिन हम सबसे बात कर रहे हैं। इमरान खान भी धीरे धीरे, इमरान खान ने कमेटी बना ली, अब बोला कि तुम नेगोशिएट करो लोगों से। और इमरान खान अब विक्टिम कार्ड प्ले कर रहा है। इमरान खान बुरी तरीके से फंस गया दोस्तों, बहुत बुरी तरीके से। इमरान खान को मैं आपको बताता हूं इशू क्या हो गया इमरान खान के साथ। इमरान खान को गलतफहमी हो गई थी, वही भुट्टो वाली, वही नवाज शरीफ वाली। उसको लगा था कि सैलाब निकल आएगा और ये हो जाएगा। पाकिस्तानी फौज ने बिल्कुल ऐसा महीन काम करा ना, सुनारों वाला, ठीक है, जो सुनारों वाला महीन काम होता है ना, बिल्कुल नक्काशी वाला, वो कर दिया, बैंड बजा दिया इसका। इनको पता ही नहीं लगा कि कहां से मिसाइल गई और कहां से आई, इनको पता नहीं लगा।
अब इमरान खान ने कमेटी बनाई है, ये कमेटी जाके नेगोशिएट करेगी with the powers that be. अंग्रेजी बोलते हैं ये लोग, काम वाम कुछ नहीं करना। With the powers that be, भाई कौन है पावर्स दैट बी बताओ, हमें भी तो समझाओ, who are the powers that be. Basically ये लोग बात करेंगे फौज से, क्योंकि Shehbaz Sharif is the mayor of Islamabad, वो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर है ही नहीं यार। Shehbaz Sharif is the mayor of Islamabad. ये मेयर ऑफ इस्लामाबाद से बात करेंगे कि भाईजान ऐसा है कि ऐसा कर लो, या उससे भी नहीं, ये बात अब चलेगी डायरेक्टली एस्टेब्लिशमेंट से। और इमरान खान ने बोल दिया कि अगर आपको ऐसा लगता है, विक्टिम कार्ड ना, विक्टिम कार्ड, यही बंदा जो इस्लामोफोबिया, इस्लामोफोबिया, वो भी विक्टिम कार्ड है इस्लामोफोबिया, अब ये भी विक्टिम कार्ड, क्या खेलता है? अगर आपको लगता है कि मुल्क की बेहतरी, अगर आप मुझे साबित कर दें तो मुल्क की बेहतरी है, तो मैं छोड़ दूंगा सियासत। सियासत तो तुम्हें छुड़वा देंगे ये लोग, सियासत तुम्हें छुड़वा देंगे। मैंने कल एक ट्वीट करा था तो पाकिस्तानी काफी दुखी हो गए मुझसे, दुखी नॉर्मली रहते हैं मुझसे।
<laughs>
पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान आर्मी है।
हम्म।
आप ये बात कभी मत भूलना, चाहे आप भारत में रहते हो चाहे पाकिस्तान में। पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, उसका हेड ऑफिस जो है वो जीएचक्यू रावलपिंडी है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा पॉलिटिशियन चीफ
मगर इमरान खान की ये चीज़ जो है कि वो एक चीज़ बोलते हैं और उससे फिर पीछे चले जाते हैं। एक चीज़ कभी बोलते हैं कि ये सारी साजिश आर्मी की और यूएस की है, फिर वहाँ देखा जाए तो यूएस वालों से कह रहे होते हैं कि इन लोगों ने मुझे उतार दिया है, मेरी मदद कर दो। एक दिन आर्मी को बुरा बोलते हैं, अगले दिन बोल रहे होते हैं आर्मी तो मेरी जान है, मैं आर्मी के खिलाफ कैसे बोल सकता हूँ, आर्मी तो मेरी जान है। यानी बंदा कितनी यानी कभी इस तरफ लुढ़क रहा होता है, कभी उस तरफ लुढ़क रहा होता है। आई स्वेयर टू गॉड मैं तो इसकी किसी बात पे भरोसा नहीं करती हूँ। क-, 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 आज सुबह उठ के पता नहीं क्या बात होती है, रात तक वो बात ही चेंज हो जाती है। So this is the kind का ये वक्त बदले बंदे, ये वो बंदा है जो वक्त बदलते अपना बाप बदलता है। ये देख रहा होता है कि इस वक्त में मेरे कौन काम आएगा, किसको मैं अपना बाप बना लूं, मेरा मकसद निकला है, बस that is what his whole plan is, whole agenda is. और अब ही वो कहते हैं ना पतली गली देखने की कोशिश कर रहे हैं कि अब मैं किस गली से चुपचाप शर्माता हुआ निकल जाऊं किसी तरह से, you know. So that's why I think he said that what he said.
Chief of army staff है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा बिजनेस फौजी फाउंडेशन है। They control politics, they control business, they control the courts, they control everything in Pakistan यार। ठीक है, ऊपर नीचे हो जाता है कभी। ये उमर अता बंदियाल टाइप के एक दो लोग आ जाते हैं, या फिर वो चौधरी था ना, वो परवेज मुशर्रफ के टाइम पे, वैसे बंदे आ जाते हैं आड़े टेढ़े, लेकिन over a period of time the Pakistani army controls Pakistan यार।
Land land as well.
इनकी औकात नहीं है, इनकी हिम्मत नहीं है कि अपने फौज के खिलाफ जाएं। एक बार उछल लिए, अब उसने बोल दिया कि ले आओ कोर्ट, पब्लिक कोर्ट्स नहीं होंगी, सुप्रीम कोर्ट नहीं होगी, नो, हाई कोर्ट नहीं होगी, सॉरी नो। आपको आना है तो आपको मिलिट्री कोर्ट आना है, हम यहां से आपका कॉलर पकड़ के घसीट के लाएंगे मिलिट्री कोर्ट और पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत और ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत आपके ऊपर केस चलेंगे। फिर देखते हैं किसका बाप आता है बचाने के लिए, और फिर देखते हैं कि उमर अता बंदियाल क्या बोल पाता है तुम्हें।
यह फैसला है पाकिस्तानी फौज का कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है ना, उसकी औकात नाप देंगे, तुम देखो। मैं इंडिया में बड़े सारे लोग कह रहे हैं यार इमरान खान देखो यार क्या कमाल का बंदा, ये जो लुटियंस वाले हैं ना पागल, इनको तो पता ही नहीं पाकिस्तान के बारे में। और मैं अनफॉर्चुनेटली कह रहा हूं इंडिया में बहुत कम लोगों को, हाँ they have theoretical knowledge about Pakistan.
हाँ। स्पेशली ईद के बाद।
हम जैसे लोग जो सवेरे शाम सिर्फ पढ़ते हैं पाकिस्तान के बारे में, भाई साहब हमें तो ये पता है कि इनकी मेहंदी की रस्मों गाना कौन से चलते हैं, खाना कौन सा खाते हैं। I have dedicated 22 years, 23 years of my life to only studying Pakistan with an obsession.
wow!
मुझे पाकिस्तान में क्या होता है कैसे होता है छोड़ दो, मुझे इनकी यहां के ना आप मैं उंगली लगा के आपको ये बता सकता हूं कि इनकी नब्ज एक मिनट में कितनी धड़कनें इनकी चल रही हैं, that I can tell you. आज मैं आपको वीडियो पे ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं
धुक धुक, धुक धुक।
और मैं आपको बताता हूं बेसिकली क्या है कि इमरान खान ने क्या कर दिया। मैं तब भी कह रहा था जब यहां के लोग कह रहे थे यार Imran Khan he has defied the Pakistan army, यहां पे ये टिपिकल खान मार्केट टाइप, और हम खान मार्केट में ही थे, ठीक है, in one of the one of the cafes we sitting down and having coffee, और Imran Khan he has defied the might of the Pakistan. I told them one thing, I said तुम लोगों को कुछ नहीं पता है और तुम लोग अभी बच्चे हो बेटा, अभी इमरान खान की फोटो वोटो देख के और ये प्रोटेस्ट पाकिस्तान में देख के तुम मचल रहे हो, it's impossible to fight against the state, ठीक है ना, it's impossible to fight against the state, कोई भी स्टेट हो आप स्टेट के साथ नहीं लड़ सकते।
हुँ। It is.
और दूसरी चीज मैं आपको बताता हूं, अभी तो पाकिस्तानी फौज ने बैटिंग करी नहीं है, अभी तो मैदान में उतरे नहीं है, आप लोग वैसे ही सेलिब्रेट कर रहे हो कि इमरान खान ने हैट्रिक ले लिया।
Deep state. अभी तो ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, ये ट्रेलर था।
ओ बाबा, they have yet to bat. और जब पाकिस्तानी फौज आएगी ना, उनका 75 साल का पॉलिटिक्स का एक्सपीरियंस है, उनको पता है आईएसआई वाले किसके घर भेजने हैं, किसके बाप को उठाना है, उनको पता है। आईएसआई को यह पता है कि ये फलाना पॉलिटिशियन है, इसकी जो दुखती रग है, ठीक है, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं और आप मेरी बात समझिएगा ध्यान से। पाकिस्तानी आईएसआई को यह बात पता है कि ये पॉलिटिशियन है, इसकी दुखती रग इसकी मां है जो कि बुढ़ी है, 75 साल की इसकी मां है, व्हील चेयर में चलती है।
या
ये आदमी पीटीआई का कितना भी बहादुर हो, कितना भी छाती पे गोली खा ले, लेकिन जब ये देखेगा कि इसकी मां के ऊपर तशद्दुद हो रही है, ये टूट जाएगा। उनको पता है ये बातें यार, उनको पता है।
या
और पीटीआई के कई कारकुन बड़े बहादुर भी हैं, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन मैं कह रहा हूं कि आईएसआई को पता है, इनको पता है।
फैमिली में सब टूट जाते हैं, I think family
Shireen Mazari came under pressure from her daughter. Shireen Mazari victory का साइन दे रही थी कोर्ट से निकल के, वो वीडियो मैं दिखाना नहीं चाहता आपको, वो कॉपीराइट का चक्कर है, वो विक्ट्री का साइन दे रही थी शिरीन मजारी की daughter, and again I say sensible young lady, I disagree with many of her statement, she is a sensible young lady. उसने अपनी मां का हाथ नीचे करा कि आप ये मत करो, आप किस पंगे में जा रहे हो।
हुँ।
फिर शिरीन मजारी ने ऊपर कर दिया, तो पीटीआई का वो खुमारी थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खान के लिए जान दे देंगे। अरे भाई साहब, मैं ये जानना चाह रहा हूं कि जो खान का केस लड़ रहे हैं, ठीक है, वो बाकी लोगों का केस क्यों नहीं लड़ रहे यार?
दिमाग खराब है, क्या करें भैया दिमाग का फतूर है।
जो बाकी खान कहता है कि 7000 बंदे हैं आपके जेलों में, हमारे 7000 बंदे डाल दिए, चलो 7000 नहीं भी डाले, 4000 5000 जितने भी डाले, उनके केस कौन लड़ रहा है?
उनके तो घर वाले थानेदारों के और वकीलों के और जजों के पैर पकड़ रहे हैं।
हम्म।
और जिसका घर का बच्चा जाएगा जेल में भाई वो तो करेगा ही है, और वो कहीं
ये वही चीज़ है ना कि ये लोग तो बड़े मज़े से बाहर निकल के आ जाते हैं, जो बेचारे गरीब होते हैं ना फिर वो रुलेंगे। अब वो रुलेंगे, उनको पैसे इकट्ठे करने पड़ेंगे, उनके बच्चे जेलों में हैं। सेम थिंग यही एक जो चीज़ हुई थी, आई आपको अगर याद हो तो एमक्यूएम के साथ भी इसी तरह से हुआ था, जब एमक्यूएम वाले उठ के भागना शुरू हो गए थे। जब एमक्यूएम के जो कारकुन जिसे आप कहते हो, उन्होंने भी बड़ी गुंडागर्दी करी थी। इट्स नॉट कि एमक्यूएम बड़ी अच्छी वो थी, वो भी गुंडागर्दी करते थे, मगर उनके जो कारकुनों को फिर पकड़ा था इन्होंने, कैसे चूहे बिल्लियों की तरह सारे भागे थे। ये सारी चीजें पहले हो चुकी हैं। This is not the first time this is happening. Pakistani अवाम के साथ जो है एक तरह से ज़्यादती जो कहते हैं ना, वो हमेशा से होती है। पाकिस्तानी अवाम के साथ हमेशा से ज़्यादती होती आई है और अब और भी होगी। और इसमें वही बात मेरी याद रखिएगा, इनमें से कौन पिसेगा, वो आम अवाम पाकिस्तानी पिसेगा। ये पॉलिटिशियंस में से इनको जरा टक्के का फर्क नहीं पड़ना है, नथिंग।
का हो, मैं क्या पाकिस्तान का इंडिया का हो यार, कहीं का भी हो, जिसका घर वाला जेल जाएगा, जिसके घर वाले के ऊपर डंडे बरसाए जाएंगे, वो तो पैर पकड़ेगा लोगों के, वो कहीं का भी हो, वो यही हो रहा है। मैं इसीलिए वो वहां पे खान मार्केट के कैफे में बैठ के डिस्कशन हो रहा, वाह वाह Imran Khan, you know I think he has stared down the he has stared down the Pakistan army. वो बेवकूफों, तुम्हें पता ही नहीं है, तुम्हें पता ही नहीं है।
मैं भी यही समझ रही थी यार, मैं भी यही समझ रही थी थोड़े अरसे के लिए।
Inside Pakistan, inside Pakistan there is only one boss, and the boss of Pakistan is the Pakistan Army. Prime ministers come and go, establishment remains. ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि कल इमरान खान का पुनर्जन्म नहीं हो सकता, मैं ये नहीं कह रहा कि इमरान खान फिनिश्ड है, नो नॉट एट ऑल, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन हां मैं ये जरूर कह रहा हूं कि अभी फिलहाल के लिए उन्होंने इमरान खान की कमर तोड़ दी।
हम्म।
को कोई है नहीं वहां पे। एक जमाना था जब आप जमान पार्क में जाएं तो इमरान खान सराउंडेड रहता था लोगों के साथ, इमरान खान सराउंडेड रहता था, वहां पे लोग रहते थे हजारों की भीड़।
सब भाग गए।
कहां है वो भीड़, कहां चले गए वो लोग, कहां चले गए वो लोग?
सब भाग गए छोड़ के।
इन्होंने क्या करा, अच्छा तुम कहां के हो, अच्छा तुम गुजरांवाला के हो, पीटीआई के हेड हो गुजरांवाला के, उठाना जरा इसके बाप को लाना जरा, मैं आपको बताता हूं। गुजरांवाला पहलवानों का शहर है, बड़ा मशहूर शहर है पाकिस्तान का गुजरांवाला।
हंसना नहीं चाहिए बट
एंड मैं एग्जांपल दे रहा हूं गुजरांवाला, गुजरांवाला में जो पीटीआई का जो लोकल हेड है गुजरांवाला डिस्ट्रिक्ट का ना, अच्छा उसके उसके बाप को उठा के ले आओ जरा।
हाँ।
उसके बाप को उठाया, जो पीटीआई वाला कह रहा था कि मैं इमरान खान के लिए सीने पे गोली खाऊंगा, और खा भी लेता वो, खा भी लेता वो, जज्बाती लोग है ना कुछ, खा भी लेता। जब उसको पता लगा उसके बाप को उठा के ले गए, वो घुटने उसने टेक दिए।
हम्म।
भाई वो तो करना ही है, आप करते मैं भी करता यही, वी आर ह्यूमन बींग्स ना, जब घर परिवार पे आती है तो आदमी झुक जाता है।
एग्जैक्ट ये तो हाँ। एग्जैक्ट
यही पाकिस्तानी फौज ने करा, उन्होंने ऐसा टाइट करा कि सब बिल्कुल डाउन हो गए।
लेकिन इमरान खान ने जो ट्रस्ट करा ना लोगों को, मैं डे वन से कह रहा था, और 2016, 2017, ये तो 2018 में फिर बन गया ना इमरान खान प्राइम मिनिस्टर। मैं 2016, 2017 से भी कह रहा था कि जो खान साहब अपने साथ लोगों को लेकर चल रहे हैं ना, इनमें से कुछ कुछ, ठीक है ना, इनमें से कुछ कुछ मौलवी हजरात भी हैं, उसमें मैं नाम नहीं लूंगा, ये फितना है।
Very shady people.
These are uncontrollable assets and these are deep state assets of the ISI.
Imran Khan खुद एक मौलवी है मगर।
ISI छोड़ देगी अभी देखना, वो canada से आ जाएगा टोपी पहन के और सफेद दाढ़ी लेके, मैं बता रहा हूं आपको, आ जाएगा canada से वो जहर डालने पाकिस्तान में।
बगैर दाढ़ी के।
अब दोस्तों ये प्राइम मिनिस्टर मोदी ऑस्ट्रेलिया में थे और ऑस्ट्रेलिया में एंथनी अल्बनीज जो वहां के पीएम है उनके साथ बात हुई और बोला कि ये जो मंदिरों पे हमला करते हैं खालिस्तानी, ये नहीं चलेगा बॉस। तो prime minister of Australia thankfully he also said कि नहीं चलेगा, मैं I agree with you, इनको निपटाएंगे।
Wow.
तो मैं एक बात कहना चाहता हूं, पहले मैं इनका जो स्टेटमेंट है वो पढ़ लूं। ये मोदी जी का स्टेटमेंट है, we will not accept any elements that harm the friendly and warm ties between India and Australia by their actions और thoughts. I thank the Prime Minister for the actions that have already been taken. Prime Minister Albanese has once again assured me that he will take strict action against elements in the future also. Basically क्या है कि मोदी जी ने यह बोल दिया कि चल ना, ये तो चलेगा नहीं। और मोदी जी ने यह भी बोल दिया कि भैया देखो साफ सीधी बात है, ठीक है, ये इशू होगा भारत और ऑस्ट्रेलिया की टाइज के बीच में, ये जो खालिस्तानी मंदिरों पे अटैक कर रहे हैं।
And it is a big issue now. It is becoming a big issue with this Khalistan thing.
आप रैली करिए, आपका हक है, आप भारत के खिलाफ प्रोटेस्ट करिए, आप रेफरेंडम करिए, आपका हक है। देखो मंदिर पे हाथ लगोगे ना, फिर क्या होगा, रिएक्शन होगा। और रिएक्शन कैसा होगा मैं आपको बताता हूं। वो रिएक्शन नहीं जो खालिस्तानी चाहते हैं। ये जो खालिस्तानी है ना, दीज लूजर्स, ये क्या चाहते हैं यार? ये चाहते हैं कि मंदिरों पे अटैक करें, वहां पे लगातार करते रहें, करते रहें, कुछ ना कुछ करते रहें, और यहां पे भारत में हिंदू इकट्ठा होकर गुरुद्वारा साहब के ऊपर अटैक कर लें,
Hmm. Which is not acceptable.
तो फिर ये विक्टिम कार्ड खेलेंगे।
वो भी गलत है।
और मैं कई बार हिंदू अपने जो भाई बहन है उनसे मैं अपील कर चुका हूं हाथ जोड़ के, हर एक गुरुद्वारा साहब को, वो दुनिया में कहीं भी हो, भारत में हो बाहर हो, उसको वही इज्जत देनी है जो आपने एक मंदिर को देते हैं, और अपने सिख भाई बहनों को वही इज्जत देनी है जो आपने सगे भाई बहन को देते हैं, और जो बुजुर्ग हैं सिख, आपको उनको वही इज्जत देनी है जो आप अपने माँ बाप को देते हैं।
हम्म, कि ये हम्म।
ठीक है,
Yeah. Exactly.
अगर आपने ये करा, जो कि आप लोग कई लोग करते भी हैं, जिस दिन आपने ये बिल्कुल दिल में उतार ली मेरी बात, तो भाई साहब आपकी जूती होगी और खालिस्तानी आपकी जूती के नीचे होंगे, जो उनका सही स्थान है। ठीक है, खालिस्तानी सिख है ही नहीं, राइट?
Yeah.
और इनका, इनकी जगह जो है खालिस्तान की जूतियों के नीचे है। इनकी चाबी वही है, मैं आपको बता रहा हूं, इनकी चाबी है इंडियन पंजाब। और आप जितना प्यार, जितनी मोहब्बत, जितनी इज्जत, जितना मेल मिलाप, जितना भाईचारा सिखों के साथ करेंगे ना, मैं हिंदुओं को बात कर रहा हूं, ये आप जितना भाईचारा, जितना प्रेम, जितनी मोहब्बत, जितनी इज्जत सिख भाई बहनों के साथ करेंगे ना, उतना समझ लीजिए आप खालिस्तान का गला घोट रहे हैं। ये बात मेरी समझ लीजिएगा, मैंने बहुत डिटेल में इसकी स्टडी करी है and I am talking from the point of view of experience. मैं आपको गलत गाइड नहीं कर रहा।
That's very smart.
यही खालिस्तान को अगर आपको हराना है तो जो सिख भाई बहन है ना, उनसे प्यार करो, बुजुर्ग सिख हैं उनकी इज्जत करो, गुरुद्वारा साहब की इज्जत करो, गुरु ग्रंथ साहब की इज्जत करो, सिख गुरुओं की इज्जत करो, इनके ऑक्सीजन का पाइप कट जाएगा खालिस्तानियों का,
Mhm. Yeah. हुँ। एग्ज़ैक्टली क्योंकि उसी पे तो उनका खालिस्तान खड़ा है।
समझ लीजिए मेरी बात। अच्छा दोस्तों, ये आ, आखिरी आज का ये है कि पाकिस्तान रूल्स आउट टॉक्स।
खड़ा है। नफ़रत पे।
पाकिस्तान ने बोल दिया कि हम भारत से बात नहीं करेंगे, चाहे जो मर्जी हो जाए, हम इंडिया से बात नहीं करेंगे, ठीक है।
भारत कौन-सा उनसे बात करना चाहता है?
और जी ट्वेंटी के जो जी ट्वेंटी ने करा है, जी ट्वेंटी में हुआ है श्रीनगर में, और हम इंडिया से बात नहीं करेंगे।
ओह गॉड!
फिर पाकिस्तान के फॉरेन सेक्रेटरी ने बोल दिया। मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूं पाकिस्तानी फॉरेन ऑफिस, तुम लोग इतनी बकवास क्यों करते हो यार? हर समय कोई ना, पहले इमरान खान कहता था हम बात नहीं करेंगे, फिर शहबाज शरीफ ने कहना शुरू कर दिया हम इंडिया से बात नहीं करेंगे, फिर बिल्लो रानी ने बोला हम बात नहीं करेंगे, अब कोई और बोल रहा है बात नहीं करेंगे, फिर फॉरेन सेक्रेटरी कर, तुमसे बात करना कौन चाहता है भाई पागलों, वो you bunch of crazy crackpots.
आद <laughs>
क्या भारत में किसी ने बोला है कि हम तुमसे बात करना चाहते हैं?
Oh, that's what I was saying.
क्या भारत की तरफ से कोई रिक्वेस्ट आई है कि प्लीज हमसे बात करिए, जिसके जवाब में आपने बोल दिया कि नो हम भारत से बात नहीं। और भारत तुमसे तुम्हारा नाम मुंह पे जबान पे लाना गाली समझते हैं यहां पे लोग यार। मैं अपने फॉरेन ऑफिस की बात कर रहा हूं, जो गवर्नमेंट मोदी सरकार है, वो पाकिस्तान को गाली समझते हैं, वो नहीं नाम लेना चाहते आपका।
Oof. ਇੰਨੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ।
आप क्यों इतने एक्साइट हो रहे हैं कि हम इंडिया से बात नहीं करेंगे जब तक इंडिया तीन सौ सत्तर पैंतीस से वापस नहीं लेगा? ये, ये जो डायलॉग है कि हम इंडिया से बात नहीं करेंगे जब तक भारत तीन सौ सत्तर पैंतीस से वापस नहीं लेगा, ये आप डायलॉग किसको मार रहे हो? ये किसको सुना रहे हो आप कि हम भारत से बात नहीं करेंगे? आप जरा ये भी कर दीजिए ना एक बार, आप बताइए कि भारत से फलाने मंत्री ने या फलाने मिनिस्टर ने, फलाने ब्यूरोक्रेट ने, फलाने फॉरेन ऑफिस के, you know, some person in the foreign office has written an official email के प्लीज हमारे साथ बात करिए। या Indian high commissioner to Pakistan ने ये बोला है कि जी हमसे बात करिए। कुछ तो होगा ना। आई एम श्योर जब आप इतने कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहे हैं बात नहीं करेंगे, बात नहीं करेंगे, इसका मतलब भाई किसी ने रिक्वेस्ट, आप किसी के घर में पार्टी चल रही है, किसी के घर में पार्टी चल रही है, आपको नहीं बुलाया, आपको इनविटेशन ही नहीं दिया, वो आपसे बात ही नहीं करता, वो आपको पसंद ही नहीं करता,
आप खामख़ाह ही रो रहे हो। <laughs>
आप प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला के लोग कह रहे हैं मैं तो उसके घर पार्टी में जाऊंगा ही नहीं।
मैं उस बंदे के घर में पार्टी में जाऊंगा ही नहीं। आप रोज ही रिपीट कर रहे हैं उसके घर में नहीं जाऊंगा। अरे उसने बुलाया नहीं तुम्हें, बेवकूफ तुम जाओगे कैसे? He has not called you to his house for the party, you are not invited. Similarly Bharat ने कभी नहीं बोला कि हमें पाकिस्तान से, भारत ने सिंपल सा बोला है कि अगर तुम्हें बात करनी है तुम टेररिज्म बंद करो, पहले कबूल करो कि तुम टेररिस्ट हो, उसके बाद टेररिज्म बंद करो, फिर हम सोचेंगे तुमसे बात करने के लिए। India does not want to talk to you, तो तुम किसको बेवकूफ बना रहे हो? अच्छा, पाकिस्तानी कौम भी बड़ी खुश हो जाती है दो दो मिनट में, और देखो हमने इंडिया को टाइट कर दिया है, इंडिया नु टाइट कर दिया है, रानू हमने टाइट कर दिया है, अब इंडिया कह रहा है कि हमसे बात करो और हमने मना कर दिया, हम बात नहीं करेंगे।
हाँ। अपनी आवाम। हाँ ना। हाँ।
कौन बात करता है यार भिखारियों से, तुमसे कौन बात करना चाहता है? हद हो गई यार, कुछ तो शर्म करो। अच्छा, लोग ना दूसरों से झूठ बोलते हैं, पाकिस्तानी वाहिद कौम है जो खुद से झूठ बोलती है। ये दुनिया से झूठ नहीं बोलते, ये खुद से झूठ बोलते हैं।
खुद की खुशफ़हमी में बैठे हैं ना।
प्रैक्टिस इतनी है ना। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों।
आ, हाय, लास्ट में जो उन्होंने बात की, एक्चुअली बात यह है कि हम पाकिस्तानी ना खुशफहमी में रहते हैं, हम खुशफहमी में रहते हैं, बस हम अपनी ज़िंदगी ऐसी ही जीते हैं, ओके? हम लाला लैंड पे रहते हैं, हमें कुछ नहीं पता मगर हमें सब पता है, हमें कुछ नहीं पता मगर हमें सब पता है। आ, क्या बोला जाए इस वीडियो के बारे में? I think most of the stuff that he said is right. ये उठाना, लोगों को ब्लैकमेल करना, और जैसे कि इन्होंने कहा कि भाई किसी की भी फैमिली पे आप हाथ डालेंगे, मैं हूँ, ये हूँ, कोई भी हो, जब आपकी फैमिली पे आती है तो बड़े-बड़े जो है तुर्रम खां भी जो है वो घुटने टेक देते हैं और लोगों के आगे झुक जाते हैं। ये ऐसे लोग हैं जिनको पता है कि आपकी दुखती रग कौन सी है, किसको कहाँ पे पकड़ना है। And it is very, I think, and it is very, it is a very evil thing to do. मगर यार लोग हैं इस दुनिया में ऐसे हैं जो ईवल हैं, जिनको दर्द नहीं होता, उनको नहीं परवाह क्या आपके साथ क्या हो रहा है, आप क्या कर रहे हैं। उन एज लॉन्ग एज उनका कहना चले, उनकी पावर रहे, उनका कंट्रोल रहे। तो इसी तरह से पहले भी हमने देखा है कि पहले भी पार्टीज या एस्टेब्लिशमेंट को आप देख लो तो इन्होंने उठा उठा के दूसरे लोगों के साथ यही किया था। एमक्यूएम के साथ ये हुआ था। एमक्यूएम को देखो आपने, एमक्यूएम को देखें आपने, इन्होंने किस तरीके से खत्म करने की कोशिश की। I mean they're there still, मगर वैसा एमक्यूएम का रोब नहीं है जैसे पहले हुआ करता था, you know. अब वो रोब नहीं रहा एमक्यूएम, वो नहीं रही एमक्यूएम जो पहले होती थी, अल्ताफ हुसैन जिस तरह चलवाता था उसको। सो सेम थिंग विद, अब मुझे लगता है कि पीटीआई की तरह, और सेम थिंग मुझे लगता है कि पीटीआई के साथ भी हो रही है। जिस तरीके से लोग छोड़ के गए हैं, जिस तरीके से लोग छोड़ छोड़ के भागे हैं, ये तो जब इन्होंने स्टार्ट में ये जब लोगों को ऐड कर रहे थे तो मैंने यही देखा था कि बहुत सारे लोग उस वक्त पार्टी बदल रहे थे, कभी इस पार्टी में हैं तो कभी उस पार्टी में हैं तो कभी उस पार्टी में है। जो बंदा कहीं एक जगह बैठ के लॉयल नहीं हो सकता वो आपके साथ भी लॉयल नहीं रहेगा, वो आपको भी छोड़ के चला जाएगा, क्योंकि वो सिर्फ अपना फायदा देख रहा है उस टाइम पे कि उसका फायदा कहाँ है, कौन सी पार्टी ज्यादा वो हो रही है, वो उस तरफ चले आते हैं। अच्छा ये पार्टी अभी जो है पावर में आने वाली है, इसके साथ जुड़ना हमारे फायदेमंद है, और अगर ये वाली नहीं हो रही है, अच्छा दूसरी वाली हो रही है तो उसके साथ जुड़ जाओ क्योंकि वो हमारे लिए फायदेमंद होगी।
These are all opportunist people, they will see opportunity and they will go there. So पहले से ही आपकी जो मैं कहती हूँ कि जो आपने ये पार्टी बनाई थी, जो आपके साथ चले थे लेकर, दे वर ऑल फूल्स, ठीक है ना, और आपके वो सामने आ गए। हाँ, पाकिस्तान की अवाम जो है वो सफर करेगी अब, और वो सफर करती रही है, और वो तो सफर करने ही मेरे ख्याल से पाकिस्तानी तो सफर कर करके <laughs> उनकी सफरिंग जो है वो एक सफर बन गई है, वो उर्दू वाला सफर कि वो एक सफर पे निकले हुए हैं और उसमें सफरिंग ही सफरिंग है, और उनको ये बोला जाता है अल्लाह मियाँ ने तुम्हारे पे ये इम्तिहान डाला है, ये अल्लाह मियाँ का इम्तिहान है, इसमें अगर तुम पूरे हो जाओगे ना तो तुमको जन्नत फिरदौस मिलेगी। ओ भाई आप करो ना ये वाला इम्तिहान, आप आ जाओ यहाँ पर इमरान खान एक दिन मेरे साथ ट्रेड कर लो, मुझे एक दिन जाके बनी गाला में आराम से ना ठंडी उसमें सोने दो, मुझे भी मुर्ग मुसल्लम खाने दो, आप आके यहाँ पर रेडी चढ़ाओ एक दिन के लिए, सिर्फ एक दिन के लिए, एक दिन की तो बात है, अल्लाह मियाँ के इम्तिहान में आप आ जाओ, मुझे एक दिन के लिए खुशी दे दो। हाँ, तो वो चूरन दिया हुआ है बस और लोग खा रहे हैं उसको। एंड लेट्स सी कि पाकिस्तान किस तरफ जाएगा। मगर ये बात सही है कि आर्मी ने अपना जो है, मगर ये बात भी सही है कि आर्मी काफी अरसे से चुप बैठी हुई थी, काफी देर से ड्रामा देख रही थी, और उन्होंने सिर्फ लिटरली उन्होंने एक स्ट्रिंग पुल किया है अभी, अभी सिर्फ एक स्ट्रिंग पुल किया है, और आप देखो लोग इधर उधर हो गए। तो इमेजिन कि अगर वो फुल फोर्स के साथ अपने आएंगे तो क्या पीटीआई रहेगी, कहाँ रहेंगे ये लोग, you know God knows what's gonna happen. और ज्यादा चीजें अगर खराब हो जाएंगी, हु नोज, ये लोग तो मार्शल लॉ ले आएंगे, ये भी नहीं, that is also an option. Who knows क्या हो सकता है पाकिस्तान का, कोई भरोसा थोड़ी है, कभी कुछ होता है कभी कुछ होता है। लाइक आप सोते हो सोच के आह अभी पाकिस्तान इस हाल में, सुबह उठते हो तो पता चलता है पाकिस्तान उड़म बुड़म हुआ हुआ है। ये things change so fast in Pakistan. So anyways guys, मुझको आप बताइएगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। कमेंट सेक्शन में मुझे ये भी बताइएगा अगर आप चाहते हैं मैं किसी और वीडियो पे रिव्यू करूं या रिएक्शन दूं। उसके साथ साथ जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, वरना आपके घर तक आऊंगी मैं ढूंढती भी आप कहाँ रहते हो, समझ में आई ना? सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे वीडियोस को डीमोनेटाइज कर दिया जाता है, मगर अब आप हमको सपोर्ट कर सकते हैं by becoming a member on YouTube, Patreon and OnlyFans. उसके साथ साथ यहाँ पर एक सुपर थैंक्स का बटन है, उसको प्रेस करके भी आप डोनेशन भेज सकते हैं। अदरवाइज हमारे पास Paypal है या सुपर चैट है या यूपीआई के थ्रू भी आप हमारी सपोर्ट कर सकते हैं। आपकी सपोर्ट हमारे लिए बहुत मायने रखती है। चले गाइस, आज का वीडियो यहीं तक के लिए था। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धक धक करने लगा। Bye everybody.
के थ्रू सपोर्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत मायने रखती है।